अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं Faisal Mani Cricket Show। जब से Arshad Nadeem ने pakistan को ओलंपिक्स में Gold medal जितवाया है, Pakistani cricket fans cricket को देखना भूल गए हैं। ये वही अवाम है जिसको कहा जाता था कि ये Cricket लविंग नेशन है, इनके पास Cricket के अलावा कोई और खेल नहीं है। दरअसल ये झूठ था। अब पता चला है जब pakistan ने 32 साल के बाद ओलंपिक्स में Gold medal जीता है कि pakistan Cricket लविंग नेशन नहीं है, pakistan के पास Cricket के अलावा और कोई गेम है ही नहीं देखने को। और ये बहुत ही अजीबो गरीब बात है पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी हुकूमत के लिए। देखें, जब किसी प्लेयर ने, मैं Arshad Nadeem की बात कर रहा हूं, Gold medal आपको ओलंपिक्स में जितवाया है, फाइनल वाले दिन पूरी अवाम जो है वो उस मैच का इंतजार कर रही थी, पूरी अवाम ने Gold medal सेलिब्रेट किया, पाकिस्तानी अवाम सड़कों पे निकल आई। अभी तक Arshad Nadeem का आप कह लें कि एयरपोर्ट पे ज़बरदस्त इस्तकबाल हुआ है। तो pakistan ने जेवलिन थ्रो को इतनी इज्जत दी है, pakistan ने किसी और गेम को Cricket के अलावा इतनी इज्जत दी है, उसकी वजह यह है कि उस गेम में pakistan ने टॉप किया है, पूरी दुनिया में हमने उस पर टॉप किया है। तो एक Arshad Nadeem ने पूरी कौम जो सिर्फ Cricket के पीछे लगी हुई थी उसको जेवलिन थ्रो देखने में मजबूर किया है अपनी परफॉर्मेंस की वजह से। तो इससे यह साबित होता है कि पाकिस्तानी अवाम के पास अनफॉर्चुनेटली pakistan की नाकिस हुकूमत की पॉलिसियों की वजह से कोई गेम और है ही नहीं देखने के लिए, क्योंकि pakistan के, pakistan में Cricket के अलावा कोई और खेल खेला ही नहीं जाता है। हॉकी जब pakistan की Gold medal जीतती थी तो आपको पता है कि Cricket की तरह pakistan में हॉकी के मुकाबले भी देखे जाते थे। अवाम को पता होता था कि यार कौन सा प्लेयर क्या करता है, किसकी क्या पोजीशन है। जैसे आज Cricket में हमें पता होता है कि आजम खान कौन है, बाबर आजम कौन है, शादाब खान कौन है, तब हमें हॉकी का पता होता था। अब हमें पता चल गया कि भाई जेवलिन थ्रो में Arshad Nadeem दुनिया का बेहतरीन खिलाड़ी है। तो अगर कोई खेल खेला जाएगा, कोई स्पोर्ट खेला जाएगा, तभी तो आवाम उसको देखी जाएगी ना, देखेगी। हम ऐसे ही कहते रहते हैं, हमने बस एक ही रट लगाई हुई है कि इस आवाम को सिर्फ Cricket से प्यार है, Cricket जो है इस आवाम को एक कर देती है, यकजहता कर देती है। आज Gold medal जीतने के बाद जेवलिन थ्रो, जेवलिन थ्रो के मुकाबले में भी पाकिस्तानी अवाम को यकता कर दिया है। हर बंदा, बेशक वो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में अपोजिशन से हो या वो इसके अलावा हुकूमत से हो, सब एक हुए हुए हैं। सब जो है वो सिर्फ जेवलिन थ्रो में Arshad Nadeem की परफॉर्मेंस के बारे में बात कर रहे हैं। तो ये जो बात थी कि pakistan सिर्फ Cricket लविंग नेशन है, ये बात गलत साबित हुई है। अनफॉर्चुनेटली pakistan के पास कोई और स्पोर्ट्स नहीं है, सिर्फ pakistan के पास Cricket है, जिसकी वजह से आवाम Cricket ही देखती है। तो ये एक चीज़ है कि Arshad Nadeem ने स्टैंडर्ड सेट किया है, लोग अब ओलंपिक्स को जानेंगे, लोग अब जेवलिन थ्रो खेलेंगे, जेवलिन थ्रो में लोग आगे जाएंगे। तो आहिस्ता आहिस्ता अगर परफॉर्मेंस अच्छी हो, अगर हुकूमत चाहे, अगर pakistan की गवर्नमेंट चाहे, तो और भी खेल जो हैं pakistan में खेले जा सकते हैं, और भी स्पोर्ट्स जो हैं pakistan में अपनी जगह बना सकते हैं Cricket के साथ। लेकिन सिर्फ Cricket Cricket Cricket, क्योंकि दूसरे स्पोर्ट्स को कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं मिलता है। तो ये मैंने एक छोटी सी आपसे अर्जी रखनी थी कि अनफॉर्चुनेटली pakistan में जो स्पोर्ट्स है वो pakistan की अपनी गलत पॉलिसियों की वजह से ख़राब है, वरना pakistan भी एक मल्टी स्पोर्ट्स नेशन बन सकता है। सिर्फ और सिर्फ Cricket ही नहीं खेलेगा pakistan, और स्पोर्ट्स में भी तरक्की कर सकता है। तो ये जो बात थी कि pakistan सिर्फ, pakistan की जो आवाम है वो सिर्फ Cricket ही देखना पसंद करती है, वो झूठ है। अगर कोई और स्पोर्ट्स ऊपर आएगा, उसमें अच्छी परफॉर्मेंस होगा, बेशक वो छोटे से छोटा स्पोर्ट ही क्यों ना हो, Pakistani अवाम उसको देखती भी है और अपने प्लेयर्स को अप्रिशिएट भी करती है। चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।